Episode 182 blue pearl earring mall में अब तक आप लोगों ने पढ़ा कि जानवी हमारी हीरोइन को नीचा दिखाती है, लेकिन अनाया उसे कोई जवाब नहीं देती और मैनेजर को बोली, तुम इन इयरिंग्स को पैक कर दो। इतना बोलकर वह एक इयरिंग्स की ओर इशारा करती है जिसमें ब्लू पर्ल लगा हुआ था और जिसके नीचे एक फैदर लगा हुआ था। दिखने में वह काफ़ी नेचुरल और यूनिक पैटर्न थी। वह मैनेजर सर झुकाकर कार्ड लेते हुए बोला, जी मैडम। इतना बोलकर वह कार्ड स्वाइप कर देता है। वही ये देख जानवी उसका मजाक उड़ाते हुए बोली, अनाया अब बस करो और दिखावा मत करो, तुम्हारे पास पैसे नहीं है, वो हमें पता है। तभी उसकी बात तमाचा लगाते हुए कार्ड स्वाइप करते ही उस मशीन से आवाज़ आई, तीस करोड़ अमाउंट ट्रांसफ़र। ये सुनते ही वहां खड़े सभी लोग अपनी सांसें थाम लेते हैं। किसी को यकीन नहीं हो रहा था कि उस मामूली से दिखने वाले इयरिंग्स की कीमत तीस करोड़ होगी, लेकिन कोई यह नहीं जानता था कि वह ओरिजिनल ब्लू एमरल्ड था जो दुनिया में बहुत कम पाए जाते हैं, इसलिए उसकी कीमत बहुत ज़्यादा होती है। लेकिन ये डायमंड तो फिर भी छोटा था, अगर यह पूरा चौबीस या तीस कैरेट का डायमंड होता तो इसकी कीमत अरबों में होती। वहीं दो लोग ऐसे भी थे जो इस बात से सदमे में नहीं थे कि उसे इयरिंग्स की कीमत तीस करोड़ थी। वह तो इस बात से सपने में थे कि अनाया के पास तीस करोड़ आए कैसे। यही सोच सोच कर उन सौतेली माँ बेटी के चेहरे पर पसीना आने लगा था और कहीं ना कहीं जानवी के दिल में नफरत सी भर गई थी, क्योंकि इतनी बड़ी रकम तो उसने बी लिस्ट एक्ट्रेस होने के बाद भी एक साथ नहीं देखी थी। उसने जिस भी मूवी में काम किया था उस मूवी का बजट ही तीस करोड़ या चालीस करोड़ का होता था, तो उसके पास तो बस कुछ ही लाख या करोड़ की फीस आने वाली होती थी। यहाँ तक कि कपूर इंडस्ट्री में भी वह बस डींगे ही मारती थी, वहाँ से उसे कुछ मिलने नहीं वाला था। गीता कपूर के एक्स्ट्राऑर्डिनरी विल और उसके तेज दिमाग की वजह से राजेश कपूर कंपनी से बस बेमानी से कुछ करोड़ रुपए निकाल पाता था। उसके अलावा वह कंपनी से कुछ भी निकाल नहीं पाता था, जिसकी वजह से जानवी के पास भी इतनी बड़ी रकम नहीं होती थी। वह जो भी चीज़ खरीदती थी उसकी कीमत लाखों में होती थी, और अगर कोई ज़्यादा कीमत की चीज़ होती तो वो उसे किसी प्रोड्यूसर ने गिफ्ट की होती या फिर वो विशाल ने उसके लिए खरीदी होती। लेकिन अनाया को इतनी बड़ी रकम एक साथ पेमेंट करता देख उसकी सांसें भी भारी हो गई थी और उसके अंदर भी नफरत की आग जलने लगी थी। वह बड़ी बड़ी आंखें करके और लंबी लंबी सांस खींचते हुए अविश्वास से अनाया को घूमती है, जैसे उसे यकीन ना हो रहा हो कि ऐसा कैसे हो सकता है। वहीं अनाया मन ही मन मुस्कुरा रही थी, क्योंकि वह यही चाहती थी कि इन दोनों को पता चले कि वह बस दिखावा कर सकती है, उसे ज़्यादा कुछ नहीं। अभी सभी लोग सदमे में ही थे कि उनको सदमे से बाहर निकालते हुए अनाया वह एमरल्ड इयरिंग्स निकालती है और पास खड़ी हुई जीविका की ओर बढ़ते हुए बोली, आप इसे रखिए, आप पर यह अच्छा लगेगा। वही यह सुनकर जीविका की आंखें बड़ी हो जाती है, क्योंकि उसने भी नहीं सोचा था कि सच में वह उसके लिए खरीद रही है। और वहीं अनाया की इस हरकत से जानवी कपूर के अंदर जलन की भावना आ गई। अगर अनाया ने ये खरीद ही लिया था तो वह उसे दे देती। वह अपने दोस्तों में और सभी के सामने शो ऑफ कर पाती कि उसके पास तीस करोड़ के इयरिंग्स है।
इसीलिए वह नफरत से अनाया को देखती हैं। वही अनाया ने ये जान बचकर किया था, क्योंकि उसे अभी भी याद था पिछले जन्म में भी जब भी अनाया कोई महंगी चीज़ खरीदती तो जानवी चापलूसी करके या फिर जिद करके उसे ले लेती थी और सबके सामने ऐसा दिखाती थी कि यह चीज़ उसने खुद खरीदी है, इसीलिए उसने वो इयरिंग जीविका को दिए थे। दूसरी ओर रवीना कपूर भी नफरत से अनाया को देख रही थी और वह भी इतनी महंगी चीज़ अपने हाथों से नहीं जाने देना चाहती थी, इसलिए वह चापलूसी करते हुए अनाया से बोली, अनाया बेटा तुम ये क्या कह रही हो? यह मामूली से इयरिंग्स मिस जीविका को पसंद नहीं आएंगे। वह इतने बड़े खानदान की बेटी है, तुम्हें उसे ये देकर इंसल्ट नहीं करना चाहिए। लाओ इस मुझे दे दो, मैं इसे संभाल कर रख दूंगी। जाहिर सी बात है, या कहते हुए उसकी आंखों में लालच साफ साफ नजर आ रही थी। वही ये देखकर तो जीविका को भी गुस्सा आया। वह दांत पीसते हुए रवीना कपूर की ओर देखकर गुस्से में बोली, मिस रवीना अच्छा होगा कि आप क्या बोल रही है, अपने अल्फाज को ज़रा संभाल कर बोली, वैसे भी अगर यह चीज़ तीस रुपये की भी होती तो मुझे पसंद आती, क्योंकि यह अनाया ने ली थी और मेरे लिए अनाया की ली हुई हर चीज़ कीमती होती है, फिर भी इसकी कीमत तो तीस करोड़ है। इतना बोलकर वह अनाया की ओर देखकर प्यार से बोली, ये बहुत खूबसूरत है, तुम ही पहना दो। दरअसल आज जीविका ने वेस्टर्न कपड़े पहने थे, ऊपर से वह काफ़ी हड़बड़ाहट में यहाँ आई थी, क्योंकि अनाया ने ही उसे यहाँ बुलाया था ताकि वह सौतेली माँ बेटी को बिना किसी परेशानी के काबू में रख सके। इसीलिए जीविका ने कुछ ज़्यादा ज्वेलरी नहीं पहनी थी, इसीलिए उसने कान में भी कुछ नहीं पहना था, तो वह अनाया को खुद ही उसे पहनाने को कह देती है। अनाया भी बिना हिचकिचाहट के वही इयरिंग्स उसे पहना देती है। वही इयरिंग्स जीविका पर बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रहे थे। जीविका खुद भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी, हालांकि हमारी हीरोइन अनाया से कम, लेकिन वह भी एक रॉयल प्रिंसेस की तरह पली बड़ी थी, तो उसके अंदर भी एडिकेट और खूबसूरती कूट कूट कर भरी थी। वही उसके कानों में वही इयरिंग्स देखकर तो जाह्नवी कपूर का खून ही खोल गया। वह नफरत से अनाया को देखते हुए मन ही मन बोली, ये घटिया गांव की गवार, इसने तीस करोड़ रुपए उस घटिया लड़की पर बर्बाद कर दिए। अगर वह पैसे मेरे पास होते तो मैं जितनी चाहूँ इतनी चीज़ खरीद पाती, कम से कम यह इयरिंग ही मुझे दे देती। वह नफरत से अनाया को घूर रही थी। तभी उसके ऊपर बम फोड़ते हुए अनाया प्यार से बोली, मिस रवीना अब आपकी शर्त पूरी करने की बारी है। वही उसके ये शर्त पूरी करने की बात उसे सौतेली माँ बेटी के ऊपर किसी बम से ज़्यादा नहीं फटी थी। वह सदमे और नफरत से अनाया को देख रही थी, जैसे अनाया ने उनसे कोई मजाक किया हो, क्योंकि थोड़ी देर पहले ही उनकी शर्त लगी थी कि जो भी चीज़ अनाया यहाँ से खरीदेंगे उतनी ही कीमत वह अनाया को देंगे। अगर उन्हें पता होगा कि अनाया के पास इतने पैसे हैं तो वो ये शर्त कभी नहीं लगती। अनाया ने अभी अभी यहाँ तीस करोड़ रुपए की चीज़ खरीदी थी। वो लोग सोच भी नहीं सकते थे कि उन्हें अनाया को इतनी बड़ी रकम चुकानी पड़ सकती है। क्या अनाया उन सौतेली माँ बेटी से पैसे निकलवा पाएगी, और क्या उन्हें पता चलेगा कि अनाया के पास इतने पैसे कहाँ से आए हैं? एपिसोड 183। मुझे तो इस बच्ची पर दया आती है। मॉल में अब तक आप लोगों ने पढ़ा कि अनाया तीस करोड़ के इयरिंग्स खरीद कर जीविका खुराना को गिफ्ट करती है, जिसकी वजह से जानवी और रवीना गुस्से से आग बबूला हो जाती है और उससे वह इयरिंग्स वापस लेने की तरकीब करने लगती है। तभी उन लोगों के कानों में अनाया की तीखी मगर शांत आवाज आई, चलिए अब शर्त पूरी करने की बारी आपकी मिस रवीना। आपने कहा था अगर मैंने ये खरीद लिया था तो आप उतनी ही रकम मुझे वापस लौटाएगी। ये सुनकर उन दोनों माँ बेटी के चेहरे की हवाएं उठ गई। वह दोनों अनाया को तीस करोड़ रुपए देना नहीं चाहती थी। तीस करोड़ तो क्या, वो तो उसे तीस रुपए भी देना नहीं चाहती थी। इसीलिए रवीना थोड़े गुस्से में बोली, यह क्या हरकत है अनाया, तुम अपनी माँ से इस तरह से कैसे बात कर सकती हो? वैसे भी वह पैसे तुम खर्च करो या मैं, क्या फ़र्क पड़ता है, हम दोनों एक ही परिवार के लोग हैं। जानवी भी उसकी हाँ में हाँ मिलाते हुए बोली, सही बात है अनाया, तुम मेरी छोटी बहन हो, तुम्हें इस तरह से पैसों के लिए अपनी ही माँ को नीचा नहीं दिखाना चाहिए। ये सुनने में कुछ इस तरह से लग रहा था जैसे अनाया उन दोनों की इंसल्ट कर रही हो। वही भीड़ में तुरंत बातें बनाने लगी, ये लड़की कितनी चालबाज है, अपने ही परिवार के लोगों से पैसे ऐंठ रही है। तभी एक और आदमी बोला, सही बात है, दिखने में तो मासूम लगती है लेकिन कितनी चालाक है। तभी तीसरा एक आदमी बोला, इसके पास इतने पैसे कहाँ से आए होंगे, दिखने में तो कोई छोटी बच्ची लग रही है जो अभी अभी कॉलेज जा रही होगी। सभी लोग फिर मैं इसी तरह की बातें कर रहे थे। वही यह सब कुछ सुनकर वह सौतेली माँ बेटी के चेहरे पर कुटिल मुस्कान आ गई, जैसे वह अनाया से कह रही हो कि अब हमारी प्लानिंग से बचकर दिखाओ, तुम्हें क्या लगता है कि तुम इतनी आसानी से हमारी चंगुल से छूट जाओगी, हम तुम्हें फूटी कौड़ी नहीं देंगे। अनाया उनकी आंखों में देखकर उनकी चाल समझ चुकी थी। तभी उन लोगों के कानों में एक कड़क आवाज़ सुनाई दी, नाटक तो अच्छा कर लेती हो तुम दोनों, लेकिन ये कोई टेलीविज़न शो नहीं चल रहा जो इतनी एक्टिंग कर रही हो तुम दोनों माँ बेटी। यह आवाज़ किसी और की नहीं बल्कि जीविका खुराना की थी, जो कब से यह सारा तमाशा देख रही थी और भीड़ में खड़े लोगों को अनाया की बुराई करता सुन उसका खून खौल गया था। इसीलिए उसने कड़क लहजे में उन दोनों सौतेली माँ बेटी को सुना डाला। वही जीविका की बात सुनकर उन दोनों के चेहरे काले पड़ गए। रवीना कपूर मासूमियत से चापलूसी भरी आवाज में बोली, नहीं जीविका बेटा, ऐसा कुछ नहीं है, ये तो मेरी बेटी है। ये सुनकर जीविका उसका मजाक उड़ाते हुए बोली, पहली बात मैं आपके लिए अनजान हूँ, कॉल मी मिस खुराना। और दूसरी बात, जब यहाँ वह तीनों लड़कियाँ खड़े रहकर अनाया की बेइज्जती कर रही थी और उसे गांव की गवार कहकर माफ़ी मांगने के लिए घुटनों पर आने को कह रही थी, तब तो आपने उसके लिए एक लफ्ज नहीं निकाला। जब खुद पैसे देने की बारी आई तो यह आपकी बेटी बन गई। वैसे भी अनाया ने साफ साफ आपको मिस रवीना कहकर बुलाया था, इसका सीधा सा मतलब है कि आप उसकी माँ ही हो, और अगर जब शर्त लगाई है तो पूरी भी करना सीखो। जीविका खुराना की बात सुनकर उनकी मुठिया गुस्से से कश गई। वह सच में अनाया को पैसे नहीं देना चाहती थी, क्योंकि इतनी बड़ी रकम अगर वह अनाया को दे देती तो जो इतने सालों में उसने राजेश कपूर से छुपाकर पैसे इकट्ठे किए थे वह सारे चले जाते और उसकी जेब में एक बड़ा गड्ढा पड़ जाता। वही जाह्नवी कपूर चापलूसी भरी आवाज में बोली, नहीं मिस खुराना, ऐसी कोई बात नहीं है, सच में अनाया कपूर खानदान की ही बेटी है, आपको जरूर कोई भूल हो रही है। ये सुनकर जीविका अपने हाथ आगे बढ़ाकर उसे चुप रहने को कहती है और फिर दमदार आवाज में बोली, ये तुम्हें मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है कि कपूर खानदान की असली बेटी अनाया है और तुम सिर्फ गोद ली हुई बेटी है, इसलिए अच्छा होगा अपना मुंह बंद रखो। फिर रवीना खुराना की ओर देखकर बोली, और मिस रवीना कपूर आपके लिए अच्छा होगा कि आप अपने जबान से ना पलते और पैसे अनाया को दे दे। अब उन दोनों माँ बेटी का चेहरा काला पड़ गया था, क्योंकि भीड़ में साफ साफ उन दोनों के बारे में ही बातें चल रही थी। एक इंसान बोला, सही बात है, कितनी घटिया औरत है, एक तो उसे अपनी बेटी कहती है, ऊपर से उसे ही नीचा दिखाती है। दूसरा इंसान बोला, सही बात है, पता नहीं घर पर ये दोनों माँ बेटी इस मासूम सी लड़की के साथ क्या क्या करती होगी, मुझे तो इस बच्ची पर दया आती है। तभी भीड़ में से एक और आदमी बोला, मुझे उनके बारे में पता है, कपूर खानदान का जो कुछ भी है वह गीता कपूर ने अनाया का है। इसके हिसाब से रवीना कपूर के पास जो पैसे थे वह भी गीता कपूर के ही होंगे, तो फिर यह इतना घमंड क्यों दिखा रही है? इसके पास तो एक फूटी कोठी खुद की नहीं है, जो कुछ भी है वह पहले से ही अनाया का है, जिन पर ये लोग कब्जा करके बैठे हैं। भीड़ की ऐसी आवाज़ और ऐसी बातें सुनकर रवीना कपूर की मुट्ठी गुस्से में कस गई। भले ही भीड़ में चल रही बातें सही थी, लेकिन जब से गीता कपूर मरी थी तब से उसने यही सोचा था कि अब उन सभी चीज़ों पर सिर्फ उसका ही हक है और उसकी बेटी का उसके हिसाब से अनाया को तो बचपन में ही मर जाना चाहिए था। वह अपनी जलती नज़रों से भीड़ की ओर देखती हैं, लेकिन वह कुछ बोल नहीं सकती थी। तभी जीविका कठोर आवाज में बोली, आप पैसे चुका रहे हैं या नहीं? उसकी इस बात पर रवीना कपूर खुद के गुस्से को शांत करते हुए अनाया को देखकर बोली, अनाया बेटा मेरे पास सच में इतनी ज़्यादा पैसे नहीं है। तुम तो जानती हो कि इस वक्त हमारी कंपनी की हालत कितनी ख़राब चल रहे है। तुम्हें सोचना चाहिए कि मेरे पास इतने ज़्यादा पैसे नहीं होंगे। क्या रवीना देगी पैसे अनाया को? और क्या जीविका के आने से जानवी चलेगी नई चाल? और कैसे होगी आगे उसकी जर्नी? तो दोस्तों आखिर कहानी में आगे क्या होगा यह जानने के लिए इस स्टोरी को सुनते रहिए सिर्फ और सिर्फ वी के नॉवल स्टोरी 2.0 चैनल पर। और अगर कहानी आप सभी को पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। आपके एक कमेंट और लाइक से हमें स्टोरी वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट मिलता है। धन्यवाद।